ना खुद क्रांतिकारी हो सकता मैं किसी नेता विशेश को नहीं मैं इतिहास से बारी हुए चीज कह रही हूं एक प्रांतिकारी अंबेद करने हजारों नेता तयार कर दिये पिर जयंद समय पर खुद भी नेता बन कर समगता कि चानूर मंत्री बने इसह लेकिन लेकिन एक क्रांति कारी को तयार नहीं कर पाया तर्फू इक चापलस तयार करता शवाबिमान मारता ताकि उसकी चापलस सी करते रहे समाज में क्रांतिकारी लोगों की जरुवत है गाउं में काम करने वाले लोगों की जरुवत है ऐसे लोगों की जरुवत जो ये नीचे खड़े हैं इनकी कोई तंखा नहीं है अगले दिन इनके साथ क्या हो जाए ऐसी कोई गैरंटी नहीं है उसके बाद में ये लोग लगे ह हुए कॉसका पड़ूब में कान्टा करने वाले लगों की इजब करने की ज़रुत है, जो बिना किसी नेता की भूप यह नेता भनने की भूप लिए लगतार काम कर रहे, और ऐसे लोगह इसमय है भी बहुत बैठें उनकी बडोलत कारेकरम सब्सक्रा拍 तो से कोई नहीं तैयार होता लेकिन कोई तहारों से तयार हो सकते हैं ध्याते यह क्यों अधिवित देटी यह एक ऊसी ई पह जोड कर на haan यह समय चाप प्लूशी का नहीं बचा है यह समाज एक दूपता हुआ जहाज होता जा रहा है और एक एक करके अगर हमने बचाने की कोशित की तो हम एक एक करके इसके नीचे दब के मर जाएंगे और हमने सबने हाथ लगा कर उठा करके इसको बचाया तो मुझे लगता है अभी 2024 में भी हम इसको बचा सकते हैं तो सब को एक जुट हो करके बचाने की जरुवत है आज के वर कहने की जरुवत नहीं है मैंने कह दिया उसने भी कह दिया सब कहके जा रहे एक जुट हो लेकिन क्या गारंटी दे कर जाएंगे कि ये सारे नेता एक जुट होंगे क्या क्या जिन्मेदारी लेकर जाएंगे कि य देखेंगे अगले राश्ता क्या निकाला जाएगा हमें अपनी बात बोल दी लेकिन अमारे समाज को क्या लाब हुआ हमें इस पर अपनी समिक्षा करनी होगी मेरे सारे लोग जितने भी यहां बैठें बहुत बहुत दूर से आये हैं असाम से आया है कोई पंजाब साया सारे लोग जो बेगारी में जिन्दगी जी रहें लेकिन फिर भी किराया लगा के वो यहां तक आए हैं यह उनकी कुर्बानियों की बदोलग कारेकरम हुए हैं तो यहां से कुछ रिजल्ट निकलने चाहिए समाज को एक उमीद है कि आज की कारेकरम से कुछ होगा दो दिन आ लेकिन की यह त्रूसों की है कि महिला में शामिल नहीं है हमारे घरों में किसी नहीं से में दों से 4 में मिला हर परिवार में बेखरी आपके लिखारम में एकपरिवार की नहीं बैखरी कि जब आप लड़ाई लड़ रहे हैं तो नेया पीरिया पात करिए कटter के तो अंतर करते आं attendant हिंदु कोड बिलको भारते संविधान की तरह बेहर जरूरी मानताओं को कि किसी भी समाज की तरक्की उस समाज की महिलाओं से आकी जाती है और आपकी सिती आपकी महिलाओं के ना होने से ही पता चल रहे कि आपने कितनी तरक्की करी है आपने तरक्की तो करी है लेकिन प्राइमरी नहीं सिखाओगे तो प्राइमरी नहीं सिखाओगे तो प्राइमरी करने की कैसे उम्मित कर लोगे प्राइमरी क्लाइव सिखाओगे तो इन्हें आगे कैसे निता बना लोगे कल को फिर हिने ने नहीं के लगा हिले न क्योंकि ये तो भ़ही पर गंटी बजाती रहेंगी वही पर बाबाओं को दान करती रहेंगी वहाँ पर जो एस्टो लोगी जेר से ज्यान पूश्टूरें सब्सक्राइब लगाई जीतने के लिए हमें हमारी महिलाओं को तैयार करना होगा आप यह समाज को तैयार करते हो अंबेख्रष्त के लिए हुआ आपके महिलाओं तैयार करते हैं आपके बच्चों को भ्राम्वाद के लिए तो वहां से भषण है यहां से खाली कर रू है तो क्या है हमारी जीतनी चाहिए तो रहते जा रहे हैए आज हर बान अच्छी लगती है मुझे हर नेता कहता है मेरी अपील है कि एक जुड़ाने के लिए बैट कर प्लानिंग करिए सारे नेता भाज़र दे के गायब ना हो जाए आज साम को बैखें और कहें कि अगला राज तक क्या निकाला जाएगा बरना ये गले की खुझली खतम की बात खतम हो गई जनता ने सुना हमने बोल दिया बहुत मैं ये पूरा जीवन कुर्बान करना चाहती हूं आज लोजी को घर घर तक महिला और तक आपके बच्चों तक पहुचाना चाहती हूं मैं देखूंगी कि कितने लोग कहेंगे कि ठीक है आप जैसे सो लोगों को हम चलाएंगे रात दिन और आप जाकर के काम करो वादा करत सब्सक्राइब करते हूं तो सो लोगों को आप हायर करके छोड़ दीजिए और रही बाद जातिगच जंगरना की वो जातिगच जणगरना नहीं कराएंगों हमें ऐसे लडाई लगते रहेंगे आज हमारी पार्टियां भी हैं संगठन भी हैं एंजिआ जिन पर करोड़ों सब्सक्राइब नहीं करेगी और आपके जितनी भी पार्टियां हमारे जितने भी नेता हैं एक राष्टे इस तर पर नेता चुलो बहुत हो गई लडाई जगड़े हम सो सो लोग चार चार सो लोग अलग अलगी खट्टे करके इस समाज की लडाई नहीं जीत पाएंगे इस स 24 घंटे के लिए एक मंच बनता है अगर उससे चिपके रहने की जिद रहेगी जिद्धी बच्चे की तरह तो फिर डॉक्तर अंबेट करके हम हॉलवर कहां हो गए दॉक्तर अंबेट करने तो मंत्री मंत्रे की कुर्सी से इस्तिवा दे दिया था वो तो नहीं चिपके रहे वो तो छोड़ दिया था ये दुखोत है वो कि ये होना हिंदु को अड़ बिलपास होना बहुत जरूरी है तो आग क्यों नहीं कहते हैं कि ये समाज को आज बचाय रखना बहुत जरूरी है अकेले नेता ने इतने करोड़ों लोगों की आजादी करा दी आप हजारों नेत आगा आप इस समाज की आजादी नहीं करा पार है तो यह कहीं न कहीं हमारी लडाई में कमी है हम एक दूसरे की तारीफ है करते हैं मुझे बहुत अच्छा लगता है तारीफ है करना लेकिन मैं पिछले 12 सालों से तारीफ कर रही हूं इसलिए मज़े लगता है इसके कोई लेंगे हम रोटी पर काम कर सकते हैं और लेकिन दूसरी चीज़ यह है कि समाज के लिए वो इमांदर इसे खड़ा होना चाहेंगे आज पार्टियां भी बहुत हैं मैं उनका तहे दिल से शुक्रियादा करती हूं कि उन्होंने जंसंख्या गिंती कि इतनी बड़ी लडाई प समाज में भरंग फैला देते और अपना अदमी को मजबूत करकर रखते हैं कहां ले जाना चाहते हो इस लड़ाई को कहां ले जाना चाहते हैं इस समाज को मेरी सभी इस समाज के नेताओं से गुजारिश है एक दूसरे पर आरोप पिट्टे आरोप लगाने की बजाए एक कर आगे कभी दी इस तरह की जिम्मेदारिया हमें मिलती हैं तो हम सब लोग जाकर के तक कि काम कर सके ग्राउंट पर दूसरी चीज यह है कि महिलां को लेकर करके आप लड़ाई लड़िया आपकी जीत हांसिर हो जाएगी यह महिला अगर हमारी लड़ाई के बर राजनीति क होती तो हम शायद बहुत पहले ही इस लड़ाई को मानेवर कासी राम के दुआरा जीत चुके थे लेकिन बात इसके साथ साथ हमारे साथ एक लड़ाई और है विवस्था परिवर्तन की वह जिस ववस्था में हम समाज की समाजिक रूप से नीचे रखे गाए हैं और वह व महिलाओं को साथ लेजिए इस मंच के उता हुए एक एक मुद्द देश के लिए महतुपून है इसी के साथ जैभीम जै समाज जै भारत जै समिधान नमो बुद्धाय गौतम रखना हेलो फ्रेंट्स वेलगं बहुजन समाज और महिलाओं पर अत्याचार होने पर हम अधिकारों को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुचा सके आप अपनी साहिता राशी नीचे लिखे खाते में जमा करा सकते हैं खाता धारत गौतम रखना खाता संख्या 3169566865151 IFSC Code SBIN 0060336 Bank भारती स्क्रीट बैंक आप हमारे बैंक खाते का विबरन स्क्रीन पर भी देख सकते हैं मैं गौतम रतना गौतम फिल्म्स प्रोडक्शन में आपका स्वागत करता है चेक कर सकते हैं हमारे नंबर्स पर 981 0085714 और 851 005714 हमारे वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं www.filmserviceindia.com और हमें मेल भी कर सकते हैं www.gothamfilmsproduction.gmail.com जै भी, जै समिधान, जै भरत, नमोपुताय, धन्यवाद